दमोजले के मली अमीन परिसर में अनंत चतुरदेशी के अवसर पर श्रीजी का विशेक किया गया जल विहार किया गया मालुमों कि अनेक वरिशों की परंपरा के नुसार मली अमीन परिसर में इस्तेते जैन मंदिर में श्रधालू सुबह के वक्त में जुटते हैं श्रीजी का अविश्यक करते हैं और भगवान की भक्ती भी करते हैं इसी सलसले में यहाँ पर जल बिहार का अयुजन किया गया जहां पर बड़ी संख्या में श्रधालियों जैन धर्माबलंबियों की उपस्तिती के बीच श्रीजी का अविश्यक किया गया अविश्यक करने क परत्रविष्टी को रिखती अन्मिक ज्याना ईसको यंभिष। सिसाय घुल्दाय परमस्थी परत्रुकाय प्रेलोग भंचाय अनन संतारशेट्रिप्र मुझदाय अनुत ज्यान रशन वीश्वास। त्रलोग दुशंक राए, सत्ति जयाना आई, सत्ति ब्रामनी, वहत्पडा मंडल मंटाए, श्यारिका, श्रावक शाविका, प्रभक तुट्टं उस्तर गिनाश्नाए, धाती कर्म शेंकराए, अजराय, अबवाय, अखवाय, अजिति रस्तों, तोष्टी रस्तों, इन आई, सत्ति ब्रामनी, ब्र्क शाविया अफुश। अदना घ cabना के लिए घा जी दस लक्षन पर्व के द्वारान अनंत चतुरदसी के दिवस स्री एक हजाराठ मलेया मील मंदर में प्रति वर्स सामुहिक सांतिधारा और अभिशेक का कारिकम किया जाता है पुशी करम में आज यहाँ पर स्री जी का अभिशेक एवं शांतिधारा का कारिकम किया गया है जिसमें यहाँ पर लोगों ने शौबाग प्राप्त किया और प्रमुक पात्र बन करके शांतिधारा की और एक सो आठ कल्सों से यहाँ पर अभिशेक किया है और आज यहाँ पर शांतिधारा करने का शौबाग स्री जैंत कुमार जी मलाईया जो की पूरू रित्नमंत्री है उनको प्राप्त हुआ है स्री हेमंत कुमार जी मलाईया और स्री अजित कुमार जी शौमखेडा और स्री पदम कुमार जी खरीवाले परीवार को प्राप्त और भी एसे चौबाद विसाली बख्त हैं जिन्हों ने आज यहां पर विताम बर्बस्ट धारा करके शान्ति धारा कर की है और अभीशिक किया हुआ है अज अलिया मिल में दस लक्षन परवे के उप्रान 14 के दिन स्री जी का पंड़क्षला पर वराजबन करके एक सो आठ कलसर से अभीशिक किया गया सान्ति धारा हुई जिसमें सभी स्रावक स्राविकाओं ने आप में अरस की अनुदी की और दस लक्षन पर मनाया और सभी चाह होती रहे हैं और हम दस लक्षन पर मनाती रहे हैं और आत्मा का खल्यान करती रहे हैं